सिर्ट इन कि तो मैं इदर से बना लिया अब हमने इधर से रुटेत फू लेने पादंध लेने के बाद आप रुटेट पूल की मदद से जिस जग़ाँ क्लिच करेंगे ये जिस माला जो सेंट्रल पॉइंट है उस जगह आ जाएगा तो यह पॉइंट उस जगह आने का मतलब यह है कि आप उस पॉइंट के इड़ गिर्द इसको रूटेट भी कर सकते हैं और रिपीट भी कर सकते हैं ठीक है और यह काम सेलेक्शन टूल की मदल से आपका मुश्किल हो वहा अहां पर ऑगया अब इसको मैं अगर रूटेट करूंगा तो देखें यह इस पॉइंट के इडगीड रूटेट करेगा और लेजिवेट को आयो लिफेंगर करें ना चाहते हैं उतना तो उतना करें इसको और कोपी भी करना है आइता बटक्रेस करते तो यह कूपी भी हो अब जिस डिरेक्शन में आपने इसको कोपी किया इसी को आप डूब्लीकेट करते जाए डूब्लीकेट की शॉर्टकट कमाड़ है कंट्रोल डी तेके कंट्रोल डी प्रेस करता जाऊँगा मैं तो यह इसी के अराउंड उसी को रिपीट करता जाएगा ठीक है अब यह देख सरकल लिया है अलिप्स लिया झीक है अलिप्स मैंने बना लिया अब मैं चाहता हूं कि इस इलिप्स के अराउंड जो है ना कोई भी मैं रक्टेंगल लगा गण या स्टार एड करसे तो हो एक स्टार मैं बनाता हूँ, अब मैं स्टार इदर सेंटरल पॉइंट के उपर ही बनाना चाह रहा हूँ, यह अगर आपकी ग्रिड लाइन विउ ओन होगा तो यह आपको छोटी छोटी लाइन इदर शो करेगा कि कहां पर आपका सेंटर आ रहा है, आप फूर एक्जेमपल य आप चाहते हैं कि एक्वली हो जाएं सारे, एक्वली सारे रुटेट हो स्टार और सरकल के अराउंड चले, कोरल ड्राय में या फोटोशोप में आप क्या करते थे, कि आप कॉपी लेते थे इसकी डूब्लिकेट लेंगे, डूब्लिकेट लेने के बाद आप इसको लेके च कर दिया, वो पॉइंट यहां प्रेस का लोगा, आप मैं क्या करूंगा, अल्ट का ब्टन भी साथ मैंने प्रेस किया, यहां पे कोपी भी हो गया, और रुटेट भी हो गया, रुटेट टूल की मरज से, ठीक है, यए याद रखने है आप में, अब कंट्रल डी प्रेस करता जाँगा तो यह देखें सर्कल के एराउंड चलता जाएगा अच्छा आप गोर करें जरा के हमने बना तो लिया यह लेकिन आप क्या हुआ है इशू क्या है कि यह एक्वल नहीं है यहां पर आके काम खराब हो गया कुछ ऐसर डिजाइन होते हैं जो बिलकुल एक्वल बनाने बढ़ते हैं तो आपको तो सारा गाम डिस्टरब हो जाएगा ठीक है अब इसका तरीका कार क्या होगा कि मैं अंडू करता हूं सर्कल जो होता है उसके राउंड कितनी रूटेशन होती है कितने डिग्री का एंगल बनते हैं पता है किसी को कितने एंगल होते हैं एक सर्कल में हाँ थ्री सिक्स्टी होता है तो हमने इदर इसको तदाद बतानी है थ्री सिक्स्टी है और थ्री सिक्स्टी को हम जो है क्या उसे कहते हैं कितने हम स्टार्ज बनाना चाह रहे हैं थ्री सिक्स्टी को डिवाइड कर देंगे उस फिगर प मैं 20 स्टार्स बनाना चाह रहा हूं तो 360 डिवाइड़ वाइट 20 करूंगा मैं ठीक है कितना बनता है इसे कल्कुलेटर हम ओपन कर लेते हैं कि हम डिवाइड करके देखते हैं अगर थर्टी स्टार्स लगाने है तो थर्टी का सीक्वेंस कितना कितना होंगे कितने लगेंगे हम वह एंगल देखेंगे यह हम डिवाइड किसलिए कर रहे हैं कि एक स्पैसिफिक एंगल देखने के लिए तक के हमारे जो स्टार्स यह जो भी हम डिजाइन बनाना चाहें वह एक्विल बने ठीक है कि रूटेट टूल लिया आपने ठीक है रूटेट टूल ले लिया अब सेंटर कौन सा है वह सेंटर देखना है हमने इसको सेंटर देखेंगे यह सेंटर पॉइंट है सेंटर जब आपको मिल जाए सेंटर पॉइंट कौन सा है तो आपने क्या करना है सेंटर पॉइंट पर आके आपने आल्ट का बटन भी प्रेस करना है साथ और क्लिक कर देना है यहां पर जैसे ही आप आल्ट का बटन प्रेस करके वहां पे क्लिक करेंगे सेंटर पॉइंट पर तो यह रूटेट का एक डायलोग बोक्स आपके सामने शो हो जाएगा अब यहां पर आपसे पूछ रहा और दो ठीक है अच्छा यहां पर प्रिवियू करना चाहिए इसका इसका प्रिवियू भी कर सकते है यह देखें इसका प्रिवियू हो रहा है मैं तक सिंपल कोपी हो गया अभाब कंट्रोल डी प्रेस अब आप देखेंगे कि वह विल्कुल हुआ है तो पता नहीं कितने हैं देखें एक दो तीन चार पांच शे स्टार आठ आठ नो दस यारा बारा तो इनश बीस पूरे लगे जितने हमने बताये थे उतने के उतने ही लगे हैं ठीक है और यह हमने कल्कुलेशन की मदद से एक एकुरेट से में अपने सामने बना लिए ठीक है को समझाईए इसकी आपको जी इसको रिपीट करता हूँ यह अंदर वाले सरकल की कोपी ले लेता हूँ मैं इसका इसको करता हूँ साइज इसका यह करती है अब इसको मैं उठाके यहां पर ले आया यह देखें यह सेंटर आपने नोट करना है यह जो सरकल है दरम्यान वाला इसका सेंटर देखना है कि इसका सेंटर कहां पर आ रहा है यहां पर आ रहा है सेंटर वापको ग्रीड लाइन उदर शो करके आप को हाईलाइट भी करेगा कि यह सेंटर है अगर फिर भी आपको सेंटर नहीं मिल रहा तो उसका एक बहतरीं तरीका कार यह होता है कि आप उदर से रूलर को ग्रिड लाइन व्यू को शो कर लें ठीक है वो करने के लिए आपको क्या करेंगे कि इदर विंडो में आएंगे और यहां पर आप्षिन होगा गिड लाइन का ठीक है रूलर वार यह ग्रिड लाइन को और साप्षिन पर फिर भी ना मिले तो आप इदर से ड्रैग करके लिए हैं इसको व्यू बटन में आए व्यू में आके यहां पर देखें जी यहां पर लिखा होगा रूलर, शो रूलर ठीक है? शो रूलर करेंगे, रूलर बार शो हो जाएगी, आब यहाँ से एक लाइन उपर से ड्रैक कर के आप इदर सेंटर में ले आिगो यह देखे हैं, सेंटर दीखा रå है आपको जब line को drag करके लेके आएंगे आप तो आपको बताएगा कि यह सरकल के center में आ रहा देख्ει आगया ना प्हब्लिक दूसरी नब्र से भी आप एक line को drag करके लिएं हैं, वो भी आपको center में show करेगा देख,' allem जहां center होगा वो इसको highlight whether this keeping है अब यह आपका एक पॉइंट हो गया ठीक है अब आप इसी पॉइंट के अराउंड जो है अपना काम करेंगे सारा ठीक करेंगा लिए देखने वावश्ट का बटन प्रेस किया है और चैनका प्रेट प्रेस किया और साथ मैं यहां पर भी इस क्लिक कर दिया कि जैसे आपनेन कहेंक पर क्लिक करेंगे तो जो आपने कलकुलेशन निकाल ली होगी यानि के आपने 360 को पहले मल्टिपलाइ करना है जितने आपने सर्कल्स बनाने है तो मैंने एगर फॉर इग्जैंपल यहां पर मैंने 25 बनाने है यह 30 बनाने है तो पहले आप 360 60 लिखेंगे और इसको डिवाइड करेंगे 30 से इक्वल टू 12 ठीक है यानि के 12 डिगरी पे ये रूटेट होगा तो हमने इदर 12 लिख देना है जहां पे 18 लिखा हुआ था यहां पे 12 कर देना है और इसको कोपी कर देना है जैसे कोपी करेंगे वो इस तरह आपके सामने शो कर करेंगा आपने कोई छेड़ चार्ड नहीं करनी सिर्फ कंट्रोल डी आप दबाने देखें कंट्रोल डी दबाता जाओंगा और यह पूरे के पूरे 30 करके दिखाएगा मुझे और एक्वल करके दिखाएगा यह ठीक है इसको आपने हाइड करना है इसमें आप हाइड कर सक किया और अगर आपने इसको हाइड बोक्सिंग इसकी शॉर्टकट कमांड भी है कंट्रोल और सेमी कॉलन करेंगे तो यह जो आपने लाइन की हुए यह आपकी हाइड हो जाएगे ठीक है शो करनी अगेंड शो हो जाएगा हाँ जी कुछ पता चला है या एक दफ़ा और रपीट कर लो जी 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 चीक हो सर्थ इस तरीके से आप रोटेट कर सकते हैं एक स्पैसिफिक एंगल पे भी और अपनी मरजी के मताबिक रपीट भी कर अब यह बड़ा अच्छा से कोई भ पात हम करते हैं अलाइनमेंट की जैसे मैंने कोई रेक्टैंगल बनाए हैं यहां पर एक यह बना दिया इसी की मैं कॉपी ले लेता हूँ कॉपी ले लिए इसको मैंने री साइज करना है तो इसे मैं यहां से री साइज भी कर सकता हूँ अब मैंने कुई इनका सीक्वेंस नहीं आप गोर करें तो बे तर्टीब बने हुए बिलकुल ठीक है इनकी कोई की तर्टीब नहीं है तो मैं इन सब को एक तर्टीब में लाना चाहता हूँ एक सीक्वेंस में लाना चाहता हूँ तो किसी को पता है कैसे लेके आ सकते हैं इसको जी अगर पता है किसी को तो जरा मुझे बताएं जी कोई बता सकता है जी बिल्कुल नहीं बता सकता थीक है अब ये बे तर्टीब है मैं इनको तर्टीब में लाता हूं तो मैं इदर सेलेक्शन टूल लूँगा और सब को सेलेक्ट कर लूँगा सारे सेलेक्ट हो गए जैसी सारे सेलेक्ट होंगे उपर देखें आपको अलाइनमेंट के कुछ आप्शन शो कर रहे हैं यह देखें अलाइनमेंट के आप्शन शो हो रहे हैं यह अभी देखें फोरिजेंटल अलाइन यानिके लेफ्ट की तरफ सारे करने है आप इस पर क्लिक कर दें तो सारे के सारे लेफ्ट की तरफ हो जाएंगे सेंटर करने है तो सारे सेंटर हो जाएंगे राइट करने है राइट हो जाएंगे अप करने ऊपर चले जाएंगे ऊपर के सेंटर में करने ऊपर के सेंटर में हो जाएंगे डाउन करने है डाउन हो जाएंगे ठीक है वह टॉप बोटम लेफ्ट राइट सेंटर जो मैंने आप तो पोलर ड्रा में बताया था वही सेंप इसके अंदर ठीक है यानि कि अगर आप वर्किंग कर रहे हैं कोई अबजेक्ट आपने बनाया हुआ है तो इसको सेंटर में लेके आना है तो आप क्या करें दोनों कर ब्icking बैसिक सी चीज है जब आप डिजाइन बनाते हैं तो आपको काफि खपना पड़ता है इससे खपना कांपड़ेगा तो ऐस अभी सेलेक्शन टूल लिया है इस और सबसूर बना लिया एक और बना लिया जिस्ट ओसटिक मैं एक और सिर्कल बना लिया यह आप शिफ्ट की की से बनाएंगे तो वह राइक वलाव के से कर देंगे अब मैं इस सर्कल को यहां पर रखता हूं इसका कलर चेंज कर देता हूं कोई इस सर्कल का कलर यही रहने देते हैं इसका चेंज कर देते हैं इसका कलर चेंज कर दिया इसका कलर चेंज कर देते हैं इसका कलर चेंज कर देते हैं अब मैं क्या करूंगा कि सब को सेलेक्ट करूंगा कंट्रोल एसे मैंने सारे सेलेक्ट कर लिये उपर alignment option show हो गया है center कर दिया है इनको और यहां से मैं इनको center में लिया रहा है देखें जी वो सारे circle center में होगा कोई हमें इसमें खपना नहीं पड़ा कोई कुछ अपने selection tool से move करके हमें alignment नहीं करनी पड़ी तो वो सारी उसने automatically कर दिये तो अगर मैं चाहता हूँ कि ये सारे एक ही point पे आके कठे हो जाएं जैसे कि ये बड़ा circle है circle की position भी यही रहे और सारे इसी जगा पर ही कठे हो तो आपको क्या करना है कि पहले सारों को select कर लेना है देखें सब select हो गए उसके बाद keyboard से आपने shift का button press करना है shift का button press करके रखेंगे और इस पर click कर देंगे बड़े बड़े circle पर शिफ्ट का button press करके रखेंगे और बड़े वाले circle पर click कर देंगे ठीक है जिसके center में या जिसके around या जिसमें आप सारे objects को लेके आना चाहरे हैं आप उस पर click कर देंगे तो वो थोड़ा इसी dark outline show करेगा blue color में जैसे ये कर रहा है ठीक है याद रखेंगे पहले सबको select करें उसके बाद जिस circle के अंदर या जिस rectangle के अंदर या जिस subject के अंदर सबको लाना चाहरे हैं आप उस center आपका point है उसको shift की मदद से select कर लें तो वो इस तरह thick outline आपके सामने show करेगा तो stroke कर लग जाएगे ठीक है अब आपने क्या करना है यहां से center कर देने अब वो रैड़ वाला circle अपने उसी जालत मेरा उसी जगह मेरा और सारे उसके अंदर आके जाम होगे यह होता है इसका benefit alignment का ठीक हो गया जी समझा गी है यहां तक जी जी सर अच्छा अब मैंने आपको join और arrange की एक shortcut command बताई थी वो क्या थी क्या है किसी को तरीका पता है उसका जी सर जिसमें सारस में CSJ कंट्रोल और शिफ्ट और प्लस जे सर हां कंट्रोल और शिफ्ट और जे इससे वो join भी कर देगा और रेंज भी कर देगा ठीक है यह जी average कर देगा average था यह रेंज था यह की शेफ हो जाती है अब यह कुछ बेसिक सी चीज़ है यह मैंने आपको इनके टूल्स बता दिए अब मैं आपको एक practical बेजूँगा एक clock बना होगा वह clock आपने इन्ही टूल्स की मदद से ही बनाना है क्योंकि यह टूल्स मैंने आज इस लिए बताई है कि जो next practical व 1000 विन करने वाली से आपने एक लड़का काम करता है वो कहता है जी कि आप कंप्यूटर पर बैठे रहते हो तो मेरी फोटो बना कर दिखा हो तो मैंने उसकी फोटो बना के उसको इल्लस्ट्रेशन बनाने की कोशिश की तो जीब काटून सा बन गया Mijn आपको बेज़े बेज़ने का मचद यह ता कि आपको شडू लगाने आएं तो वह आपको जब शेयडव लगाने मतलब कि जैसे किसी बंदे ने बाजू खडा किया हुआ है अब बाजू खडा किया हूए आपने उसके टे रही है लेकिन बाजू की जब वेन्स नहीं बनाएंगे बाजू के आप उसको शैडो नहीं देंगे तो वह उरिजिनलिटी नहीं लगेगे उसके अंदर अब मैं इसी तरह के जासे आप बता रहे हैं ना एक कोई अजीब सा इंसान बन गया मैं आपको एक और इमिज बेजता हूं तो वो मेरे और फस्ते वाले स्टूडेंट उन्हों ने बनाई है तो वो उसके हाथ उसने इतने जीबों गरीब बना दें जैसे लकवा हुआ पता नहीं उसे तो वह आप देखके उनको भी हरान होग कि झाले इंसे बना देखके बनाई है झाले स्मावा गर पान मैं चारा मैं पताव एक जब हो वो सीटियब बनाई है जे जीबों भी है अल्याम करदे है वह आप दो देक सांवारा मैं अल्दूडेंट